मध्य प्रदेश की राजनीति में आज एक बड़ा बदलाव आने वाला है। भाजपा की तरफ से मध्य प्रदेश के सीएम के नाम पर मोहन यादव का नाम फाइनल कर दिया गया है। तो चलिए बताते हैं आखिर कौन शिवराज सिंह को रिप्लेस कर कर मध्य प्रदेश के अगले सीएम बनने वाले हैं। मोहन यादव एक भारतीय राजनीतिज्ञ हैं जो कि उज्जैन जिले के मध्य प्रदेश विधानसभा के सदस्य हैं। 2013 में वो पहली बार उज्जैन दक्षिण सीट से विधायक बने थे। 2018 में मध्य प्रदेश विधानसभा चुनाव में वो एक बार फिर से निर्वाचित हुए और उज्जैन दक्षिण सीट से विधायक बने। 2 जुलाई 2020 को मोहन यादव ने शिवराज सिंह चौहान के नेतृत्व वाली मध्य प्रदेश सरकार में कैबिनेट मंत्री के रूप में शपथ ली थी। तो आइए एक बार नजर डालते हैं डॉक्टर मोहन यादव की पर्सनल डिटेल्स पर। मोहन यादव उज्जैन दक्षिण क्षेत्र से विधायक हैं, तो वहीं शिवराज सरकार में वो शिक्षा मंत्री रहे हैं। उन्होंने लगातार तीसरी बार विधायक का चुनाव जीता है। मोहन यादव का जन्म 25 मार्च 1965 को उज्जैन में हुआ था। उनकी पत्नी का नाम सीमा यादव है। मोहन यादव के बच्चों की बात करें तो उन्हें दो पुत्र और एक पुत्री भी है। मोहन यादव ने बीएससी, एलएलबी, एमए राजनीतिक विज्ञान, एमबीए और पीएचडी की हुई है। उनके व्यवसाय के बारे में बात करें तो वो अभिभाषक, व्यापारी और किसान हैं। मोहन यादव की हॉबीज की बात करें तो उन्हें घूमना फिरना काफी पसंद है और सबसे अच्छी बात तो यह है कि अभी तक उनके ऊपर कोई भी क्रिमिनल केस दर्ज नहीं है। मोहन यादव की कुल संपत्ति की बात करें तो उनके पास 42 करोड़ रुपए की संपत्ति है। ऐसी ही और भी इंटरेस्टिंग जानकारी इसके लिए सब्सक्राइब करें gajab khabre.